Bihar में सीट बंटवारे की चर्चाओं के बीच bjp ने चिराग पासवान के चाचा Pashupati Paras के सामने क्या डील रख दी है, किस पार्टी में विलय करने के लिए उनके सामने शर्त रख दी गई है, आज इसके बारे में विस्तार से बताएंगे। साथ ही Pashupati Paras के पास अब क्या रास्ते बचे हैं, नीतीश कुमार के सामने उन्होंने क्या गुहार लगाई है, और सबसे ज़रूरी बात कि चिराग पासवान अपने चाचा के सामने रखी गई डील से क्या खुश हैं, क्या अब वो मान जाएंगे, इन सभी विषयों पर विस्तार से बात करेंगे। और बात करने के लिए होंगे हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी हमारे साथ। पंकज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। स्वागत है। मगर Bihar की जनता जिस जवाब के स्वागत के इंतजार में बैठी है कि भाई सीटों का बंटवारा वो नहीं हो पा रहा है, मगर आज खबर ये है कि Pashupati Paras जो चिराग पासवान के चाचा हैं उनके सामने कोई डील रखी गई है bjp की तरफ से। क्या है ये डील?
देखिए, bjp की तरफ से पशुपतिनाथ पारस को एक बात बहुत साफ तौर पर कह दिया गया है, क्योंकि bjp एलजेपी को एक पार्टी के तौर पर देखना चाहती है और bjp एलजेपी के कोटे में पांच से ज़्यादा सीटें देना चाहती नहीं है, ये हम आपको बता दें मैक्सिमम। और bjp के लिए एलजेपी का मतलब चिराग और पशुपतिनाथ पारस दोनों है।
हम्म
इसलिए bjp ने एक शर्त रख दिया है जो मैं दर्शकों से आपसे बताना चाहूंगा कि bjp ने साफ तौर पर शर्त रख दिया है कि या तो एलजेपी में विलय कर लीजिए, आप लोग एक साथ आ जाइए, और एलजेपी में अगर आप विलय नहीं करते हैं तो आप bjp में आ जाइए, आपको bjp के साथ मिलकर के चुनाव लड़ना होगा।
हम्म अच्छा।
मिलकर के नहीं, मतलब bjp में विलय करिए, bjp के सिंबल पे चुनाव लड़ना पड़ेगा।
हम्म
तो आप समझ लीजिए कि bjp ने साफ मैसेज पशुपतिनाथ पारस को दे दिया है। पशुपतिनाथ पारस हक के बक्के हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि अब इस हालात में किस तरह से रिएक्ट किया जाए, क्योंकि पशुपतिनाथ पारस सिर्फ अपनी सीट की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, वो अपने भविष्य की लड़ाई लड़ रहे हैं।
हम्म जी। हम्म
और ये आपको बता दें हम, और मैं पिछले कई वीडियोस में ये बात कह रहा हूं कि चिराग और पशुपतिनाथ पारस के बीच की जो लड़ाई है वो एलजेपी पे आधिपत्य की लड़ाई है।
हम्म
अभी कुछ देर पहले मैं वीना सिंह को भी सुन रहा था, एक किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वो कह रही थी कि हर बाप जो भी संपत्ति अर्जित करता है वो अपने बेटे के लिए अर्जित करता है, और यहां तक बोलते बोलते वो बोल गई कि बेटे का ही मौलिक अधिकार होता है।
जी। हम्म
ऐसे में सवाल उठता है कि बेटे का मौलिक अधिकार होता है तो लड़ाई तो एलजेपी पे आधिपत्य को लेकर के है, और चिराग पासवान इस बात को लेकर के अड़े हुए हैं कि पशुपतिनाथ पारस को कहीं का नहीं छोड़ेंगे, मतलब एलजेपी उनके साथ जुड़ना ही नहीं चाहिए।
हम्म हम्म
ये मैं कई बार से कह रहा हूं, और दरअसल बात भी यही है, जब bjp दो दिन पहले bjp के कोर कमेटी के नेता यहां पर मौजूद थे और केंद्रीय समिति से Bihar के बारे में डिस्कस करना चाह रहे थे, तो केंद्रीय समिति ने उनको वापस ये कह करके भेजा कि आप पहले घटक दलों से तो बात करिए।
जी।
अब सवाल उठता है कि घटक दल में कौन, तो घटक दल में तो कई दलों ने पेंच फंसा रखा है, लेकिन चिराग और पारस का जो पेंच है वो जितना सुलझाने की कोशिश की जा रही है वो उलझता ही जा रहा है।
जी।
इसलिए bjp ने एक सीधा साधा फॉर्मूला निकाला कि भाई पशुपतिनाथ पारस जी, आप या तो एलजेपी में विलय करिए और एलजेपी में विलय नहीं करिएगा तो आप bjp में आइए और bjp के सिंबल में चुनाव लड़िए।
हम्म। हम्म।
फिर bjp तय करेगी, bjp तय करेगी कि आपको कहां से लड़ाएगी और कैसे लड़ाएगी।
ये bihar यूनिट ने ऑफर किया है कि हम्म। हम्म, जी।
इसका एक और निष्कर्ष निकलता है सौरभ, वो भी समझना बहुत जरूरी है कि पशुपतिनाथ पारस को हाजीपुर भी छोड़ना पड़ेगा।
जी बताइए। हम्म।
और जो पशुपतिनाथ पारस एलजेपी पर आधिपत्य की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि उनको भी लग रहा है कि उनका भी परिवार है, उनके भी भतीजे हैं, प्रिंस समस्तीपुर से प्रिंस राज सांसद हैं, तो उनको भी लग रहा है कि अगर हमने हाजीपुर छोड़ा और इस पर अपना अपनी दावेदारी छोड़ी तो हमारे हाथ से पार्टी गई, और पार्टी गई तो हम कहीं के नहीं रहेंगे, फिर हम अपनी विरासत अपने बच्चों को क्या सौंपेंगे।
जी। हम्म।
क्योंकि ये जितने क्षेत्रीय दल हैं, आप देखें तो क्षेत्रीय दल अपनी पार्टी को अपनी विरासत समझते हैं और उसको उसको अपने आने वाले जनरेशन को सौंपते हैं।
हम्म।
आप किसी भी पार्टी को उठा करके देख लीजिए, आरजेडी में तेजस्वी यादव, समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव, इसी तरीके से आप उठा करके बीआरएस में देख लीजिए।
मगर फिर आदमी फिर आदमी jdu और और उधर बीजेडी के एग्जांपल भी देगा, सब जगह नहीं होता,
नहीं, मैं मैं वही तो कह रहा हूं, तो jdu और बीजेडी एग्जाम एग्जाम्पल है, एक्सेप्शन है, और इसीलिए आप देखें कि उन पर परिवारवादी होने का आरोप नहीं लगता है, लेकिन ज्यादातर क्षेत्रीय दल तो यही कर रहे हैं और इसी को bjp बड़ा मुद्दा भी बना रही है।
एक्सेप्शन है। हम्म।
अब सवाल उठता है कि ये जो कहा जा रहा है पशुपतिनाथ पारस से, अब पशुपतिनाथ पारस के पास विकल्प क्या रह गया?
सबसे बड़ा सवाल ये है कि विकल्प क्या बचे हैं।
अब या तो वो या हाँ वही वही जो आप सवाल पूछेंगे मैं समझ रहा हूं कि या तो वो एनडीए में रहे या वो bjp में शामिल हो, क्योंकि चिराग उनको अपने साथ लेने नहीं जा रहे, ये भी तय मान लीजिए।
जी।
चिराग अपने कोटे से उनको सीट देने नहीं जा रहे हैं, ये भी तय मान लीजिए। चिराग बाकी के सांसदों को भी सीट देने नहीं जा रहे हैं, ये भी तय मान लीजिए। सिर्फ और सिर्फ एक सांसद जो कि वीणा देवी हैं, जो कि वैशाली से दो बार सांसद रही हैं, उनको उनको दिया जा सकता है, लेकिन बाकी लोगों को नहीं दिया जाएगा, ये तय माना जा रहा है।
जी।
ऐसे में सवाल उठता है कि अब ये लोग क्या करेंगे? ये लोग चौराहे पर खड़े हैं और ये लोग इसी एनडीए घटक दल में अपने सहयोगियों की तलाश कर रहे हैं, मजबूत सहयोगी की, जो उनकी पैरवी कर सके।
जी।
दरअसल पशुपतिनाथ पारस के तरफ से बार बार ये बयान दिया जा रहा है कि अरे भैया, हम तो तब एनडीए में साथ रहे जब कोई नहीं था, हम सबसे विश्वासी घटक दल हैं, उसके बावजूद भी हमारे साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है?
जी।
हमारा जेन्युइन हक बनता है कि जो पांच सीटें हैं वो हमको मिले, जो सीटिंग एमपी जहां से हैं वो हमको मिले। इसका मतलब साफ है कि हाजीपुर पारस गुट को मिले, इसका मतलब साफ है कि समस्तीपुर उनको मिले, इसका मतलब साफ है कि उनको नवादा मिले। आप समझ लीजिए इस तरह की मांग वो कर रहे हैं, उनको वैशाली मिले, लेकिन ये मिलना संभव है क्या?
जी।
ये मिलना मुझे कतई संभव दिखाई नहीं पड़ता है, क्योंकि एक तरफ चिराग पासवान छह पे अड़े हुए हैं, मान लीजिए पांच पे वो मान जाए, और बाकी लोग, बाकी जो पारस गुट है वो भी अपने सिटिंग एमपीज के लिए जो वर्तमान सीट है उसको मांग रहा है, तो फिर jdu क्या करेगी, bjp क्या करेगी, बाकी के दल क्या करेंगे?
हम्म। हम्म। जी।
इसलिए दर्शकों के लिए जो बड़ी खबर है वो ये है कि bihar की इकाई जो कोर कमेटी है bjp की, उसने पशुपतिनाथ पारस के सामने ये शर्त रख दिया है कि या तो आप एलजेपी का हिस्सा बन जाइए या आप bjp का हिस्सा बन जाइए।
इसमें तीसरा प्लेयर और इम्पोर्टेंट हो जाता है jdu, क्योंकि jdu अगर अलायंस की बात करेंगे सबसे पुराने साथियों में jdu भी आप अगर रैंकिंग के हिसाब से देखेंगे तो दूसरा सबसे बड़ा साथी रहा है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार बने ही हुए हैं।
अब
तो Pashupati Paras जो डील सौंपी गई है उनको, उसकी जानकारी क्या नीतीश कुमार को है? नीतीश कुमार के पास क्या पशुपतिनाथ पारस गए?
देखिए, मैं आपको ये बात बता दूं, मेरे पास इस बात की पुख्ता जानकारी है कि पशुपतिनाथ पारस ने नीतीश कुमार के लंदन से लौटने के बाद पशुपतिनाथ पारस ने नीतीश कुमार से शिकायत की है।
जी।
नीतीश कुमार के पास रोना रोया है। उन्होंने कहा है कि उन्हें हाजीपुर सीट छोड़ने का दबाव बनाया जा रहा है और साथ ही साथ उनसे विलय करने को कहा जा रहा है।
हम्म।
नीतीश कुमार इस बात को लेकर के अचंभित जरूर हैं, हैरान जरूर हैं, और साथ ही साथ चिराग गुट में यह मैसेज है कि पशुपतिनाथ पारस अगर अकड़ रहे हैं तो उसके पीछे कोई और नहीं बल्कि खुद नीतीश कुमार है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि नीतीश कुमार के आवास पर जब इस बात को लेकर के चर्चा चल रही थी तो नीतीश कुमार के सिपा सलार भी उनके साथ मौजूद थे और नीतीश कुमार के सिपा सलार ने ये उनको सलाह दी कि ये छोड़ दीजिए, ये bjp का काम है, bjp इसको हैंडल करेगी। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि पशुपतिनाथ पारस जो कि नीतीश कुमार के कंधे पर रख करके अपनी बंदूक चलाने की कोशिश में लगे थे, उनको लग रहा था कि नीतीश कुमार का साथ उनको अंतिम दम तक मिलेगा। अगर नीतीश कुमार ने हाथ खींच लिया तो पशुपतिनाथ पारस का क्या होगा? क्योंकि प्राथमिकता के आधार पर आप देखें तो bjp, jdu और उसके बाद चिराग पासवान ही इंपॉर्टेंट है।
जी।
इसलिए bjp कभी नहीं चाहेगी कि चिराग का साथ छूटे। चिराग इसी बात को समझ रहे हैं और इसलिए वो लगातार अपनी बातों पर अड़े हुए हैं, अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं।
जी।
उनको पता है कि उनका इंपॉर्टेंस एनडीए में क्या है, एनडीए उनको छोड़ना नहीं चाहेगी। और जहां तक jdu का सवाल है तो jdu एक सीमा तक पशुपतिनाथ पारस का साथ देगी। jdu भी समझ रही है कि अब इस ज्यादा पचड़े में पड़ना नहीं है, क्योंकि jdu के सामने भी बड़ी समस्या ये है कि वो अपनी 16 सीटों की मांग पर अड़े रहें और 16 सीटों को हासिल करें, क्योंकि jdu के पास 16 वर्तमान सांसद हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
ऐसे में सवाल उठता है कि jdu अपने लिए डील करेगी कि jdu Pashupatinath Paras के लिए डील करेगी।
कुल मिला के jdu के लिए साफ है कि भाई आ-, आप लोग सब लोग अपना देखो, bjp डील करे बाकी लोगों से किसको कितनी सीटें देनी है, हमारी सोलह तय है, हम सोलह पे लड़ेंगे।
हाँ, ये ये बात बिल्कुल तय है। देखिए, ये बात निकल करके आ रही थी कि jdu पूर्णिया छोड़ सकती है, लेकिन मैं आपको कल की बात बताऊं, jdu अभी पूर्णिया भले ही छोड़ दे, लेकिन jdu 16 सीटों की मांग पर अड़ी हुई है।
हम्म। अच्छा।
16 से 15 जाने को jdu बिल्कुल तैयार नहीं। ऐसे में सवाल उठता है कि भले ही पिछली बार मात्र 3 घटक दल थे, लेकिन इस बार संख्या तो कहीं ज्यादा बढ़ गई है।
बिल्कुल।
अब जब कहीं ज्यादा संख्या बढ़ गई है तो करेंगे क्या नीतीश कुमार? नीतीश कुमार के लिए सबसे बड़ी चुनौती यह है कि नीतीश कुमार अपनी 16 सीटों को बरकरार रखें, क्योंकि नीतीश कुमार के साथ भी bjp ये कह सकती है कि 2019 में आपको इतनी सीटें इसलिए दी गई थी क्योंकि आपके पास विधायक ज्यादा थे, 2024 में आपको इतनी सीटें क्यों दी जाए?
हम्म। हाँ।
अब तो आपके पास विधायक 45 हैं, ऐसे हाँ, और ऐसे में आपको 16 सीटें क्यों दी जाए, इसकी इसके आप हकदार नहीं है।
और घटक दल भी बढ़ गए हैं।
लेकिन मुझे लगता है चूंकि jdu ज्यादा इंपॉर्टेंट है, jdu नई नई घटक दल बनी है, jdu के साथ हर हाल में चुनाव लड़ना है, लोकसभा से पहले कोई कंट्रोवर्सी उस तरह का bjp चाहेगी नहीं, bjp चाहेगी नहीं कि इंडिया गठबंधन को एक और मौका मिले, इसलिए jdu की मांग को तो bjp मान जाएगी, और jdu की मांग को bjp मान जाती है तो समझिए 16 सीट jdu को, 5 सीट चिराग पासवान को, 21 और 16 सीट पे तो खुद bjp लड़ेगी तो 37।
जी। हम्म।
अब सवाल उठता है कि और बाकी दल क्या करेंगे, तो Upendra Kushwaha भी 2 सीट की जीत पे अड़े हुए हैं। उनका कहना है कि 2014 में आपने हमें 3 सीटें दी थी और तीनों हम जीते थे।
जी।
ऐसे में सवाल उठता है कि हमें आप एक ही क्यों ऑफर कर रहे हैं, तो ये अड़तीस हो गया। अब बचते हैं मुकेश सहनी। मुकेश सहनी एक दूसरा राग अलाप रहे हैं, क्योंकि वो वो भी इस तरीके से बात कर रहे हैं जैसे लग रहा है कि उनके बगैर कोई भी पार्टी bihar में सफल ही नहीं हो पाएगी।
हम्म। हम्म।
जिस तरह का वो दावा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं एक तरफ मुझे निषाद आरक्षण भी दिया जाए और दूसरी तरफ हमें चिराग के बराबर सीटें दी जाए।
हम्म। जी।
अब समझिए कि bjp करे तो करे क्या, चिराग के बराबर bjp सीटें कहां से लाएगी जब bihar में 40 सीटें ही हैं।
हम्म।
फिर जीतन राम manjhi बच जाते हैं, फिर पशुपतिनाथ पारस को bjp को अपने ही कोटे में अकोमोडेट करना पड़ेगा। तो पेचीदगियां बहुत हैं, लेकिन एक बात बहुत साफ नजर आ रहा है सौरभ, जो मैं आपको बता दूं कि bjp ने एक तरीके से मन बना लिया है कि चिराग का साथ तो चाहिए और पशुपतिनाथ पारस का भी साथ चाहिए, लेकिन पशुपतिनाथ पारस के पास एकमात्र विकल्प बचा है कि bjp के सिंबल पे वो चुनावी मैदान में उतरे और bjp जहां उनको सीट ऑफर करे वहां से चुनाव लड़े।
जी। हम्म। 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 हम्म।
नहीं तो मुझे कोई विकल्प दिखाई नहीं पड़ता है, क्योंकि चिराग जिस तरीके से जिद पर अड़े हैं, मुझे नहीं लगता कि इसका और कोई दूसरा विकल्प सामने है।
बिल्कुल, आपने कहा कि एक ही ऑप्शन है पशुपतिनाथ पारस के पास कि वो bjp में विलय कर जाए या bjp के टिकट पर उनका प्रत्याशी लड़े। उसका कारण क्या एक ये भी है कि चिराग पासवान बिल्कुल नहीं तैयार हैं कि चाचा के साथ कोई उनका समझौता हो, उनका एलजेपी में कोई विलय हो, दोनों लोग साथ दिखें। क्या वो एकदम तय कर चुके हैं कि चाचा से बिल्कुल दूर रहना है? और दूसरा सवाल इसी में कि चिराग पासवान के मन की डील तो उन्होंने कर ही दी, ऑफर किया, तो भाई एलजेपी एलजेपी में तो वो मानेंगे नहीं, तो bjp में आ जाओ, तो एक छत्र राज उनका हो जाएगा। तो क्या डील फाइनल की ओर बढ़ रही है चिराग की?
देखिए, चिराग की पार्टी में चल क्या रहा है यह समझना बहुत जरूरी।
जी।
चिराग के मन में चल क्या रहा है यह समझना भी बहुत जरूरी। मेरी रोजाना बात होती है, चिराग पासवान की पार्टी में यह बड़ा तगड़ा विश्वास है कि पशुपतिनाथ पारस के पीछे नीतीश कुमार खड़े हैं, इस बात को समझिए।
हम्म। जी।
और चिराग पासवान इस बात को, को लेकर के अड़े हुए हैं कि यही मौका है और ये मौका है जिसमें हमें एलजेपी पे पूरा पूरी पकड़ मजबूत करनी।
हम्म। जी।
एलजेपी दो फाड़ में होना नहीं चाहिए जो अभी तक दिखाई पड़ती है। पशुपतिनाथ पारस को एकदम कॉर्नर कर देना, वो तमाम लोगों को कॉर्नर कर देना है जि, जि, जिन लोगों ने चिराग पासवान को बिट्रे किया था, ऐसा चिराग पासवान का मानना है।
हम्म। जी।
इसलिए चिराग पासवान ना तो उनको शामिल करने को तैयार हैं, और जो एलजेपी के नाम पे आवंटित सीटें थी 2019 में, वो सारी सीटें चिराग पासवान मांग रहे हैं। अब आप समझिए कि चिराग पासवान की जिद के आगे bjp भी झुकती हुई नजर आ रही।
जी।
और जहां तक नीतीश कुमार का सवाल है, जिनके दम पे वाकई पशुपतिनाथ पारस अपनी राजनीति को आगे बढ़ाना चाह रहे थे, वो पशुपतिनाथ पारस अब अकेले पड़ गए, क्योंकि नीतीश कुमार भी एक हद तक मदद कर सकते हैं, उससे आगे बढ़कर के मदद करने की हैसियत में नीतीश कुमार भी नहीं, क्योंकि नीतीश कुमार के इन दिनों जो सिपा सलाह रहे हैं वो ये उनको सलाह दे रहे हैं कि एनडीए में बने रहना है, अपनी सीटों को बरकरार रखना है और साथ ही साथ मैक्सिमम लोकसभा की सीटें जीतनी है।
हम्म। जी। जी।
ऐसे में सवाल उठता है कि नीतीश कुमार सीएम भी बने रहेंगे, 16 सीटों पे चुनाव भी लड़ेंगे और उसके अलावा आगे बढ़कर के अगर पशुपतिनाथ पारस के लिए बैटिंग भी करने लगेंगे तो जाहिर तौर पर एनडीए टूट जाएगी, चिराग पासवान चले जाएंगे।
जी।
और चिराग पासवान को साथ बनाए रखने में ना सिर्फ bihar की bjp इकाई यूनिट चाहती है, बल्कि bjp का शीर्ष नेतृत्व भी चाहता है।
हम्म।
यह भले हो सकता है कि चिराग को पांच के बजाय चार के लिए अभी तक bjp तैयार देख रही है, वो चार पे मना ले, ये अलग बात है, लेकिन वो चार सीटें वही चिराग पासवान लेंगे जो उनको चाहिए, जो 2019 में एलजेपी की सीट थी।
हम्म। जी।
ऐसे में सवाल उठता है कि हाजीपुर तो छोड़ना पड़ेगा। हाजीपुर छोड़ने का मतलब है कि दिवंगत नेता रामविलास पासवान की विरासत किसको मिली, तो चिराग पासवान को मिली। चिराग पासवान ने एक और दाव खेल दिया जो मैं एक वीडियो में आपको बता चुका हूं।
जी।
वो दाव उन्होंने खेला है कि थोड़ा नीतीश कुमार को भी शांत किया जाए, इसके लिए वो जमुई छोड़ने को तैयार हो गए, जो कि उनकी सीट है।
हम्म। जी।
ये बड़ा महत्वपूर्ण खबर मैं आपको दे रहा हूं।
बिल्कुल।
और जमुई में इंटरेस्ट अशोक चौधरी का है, अशोक चौधरी वहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं।
जी।
ऐसे में अशोक चौधरी को साध करके नीतीश कुमार को क्या चिराग पासवान साध ले जाएंगे, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण बात है।
हम्म।
इस बात को समझना बहुत जरूरी है।
जी।
इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि नीतीश कुमार की एक लिमिटेशन है। नीतीश कुमार के सामने भले ही पशुपतिनाथ पारस ने गुहार लगाई है, मदद की अपील की है, लेकिन नीतीश कुमार एक सीमा रेखा के पार नहीं जा सकेंगे। नीतीश कुमार की भी पोजीशनिंग इस समय उस तरह की नहीं है। नीतीश कुमार की पहली प्राथमिकता अपने सीएम की कुर्सी बचाए रखना और साथ ही साथ 16 सीटों को बरकरार रखना, ये है, क्योंकि नीतीश कुमार की सीटें भी तो घट सकती है।
जी।
सवाल यह है, नीतीश कुमार से भी तो कहा जा सकता है कि इतने घटक दल हैं, इसमें आपको भी अकोमोडेटिव होना पड़ेगा। उसमें नीतीश कुमार पहली प्राथमिकता अपनी सीटों को बचाने को देंगे या पशुपतिनाथ पारस के लिए बैटिंग करेंगे, जरा आप ये सोच करके देखें।
जी। बिल्कुल।
इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि इस बार की स्थिति 2019 से बिल्कुल भिन्न है और एनडीए में जो सीटों के बंटवारे का पेच है वो फंसने की बजाय उलझता हुआ दिख रहा है।
हम्म।
लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूं कि bjp का शीर्ष नेतृत्व तो बड़ा ही डिसाइसिव है, वो डिसीजन लेना जानता है।
जी।
वो अगले दो दिन में आपको नजर आ जाएगा कि अगले दो दिन में सब कुछ डिसाइड हो जाएगा।
अच्छा, ये बड़ी बात बोली आपने।
और डिसाइड किस हालत पे होगा, किस सूरत पर होगा, डिसाइड इस सूरत पर होगा कि किसकी राजनीतिक हैसियत कितनी है।
जी। हम्म।
bjp का मुख्य इंटरेस्ट 40 की 40 सीटें जीतने की, उसमें किसको कहां से उतारा जाए ये बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
इसलिए जो चाचा और भतीजे की जो लड़ाई है, इस चाचा और भतीजे की लड़ाई में तवज्जो भतीजे को ही मिलना है और चाचा को कंप्रोमाइज करना ही पड़ेगा।
हम्म।
और चाचा अगर कंप्रोमाइज नहीं करते हैं तो निश्चित तौर पर उनको ही एनडीए से बाहर जाना पड़ेगा। ये जो मैं समझ रहा हूं और जो मेरी जानकारी है उस आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। भले ही उनके प्रवक्ता उनके एमपीज कहें कि नवादा मेरा सीट है, समस्तीपुर मेरा सीट है, हाजीपुर मेरा सीट है, लेकिन bjp उनको वो सीट देने नहीं जा रही, गठबंधन की सीटें उनको मिलने नहीं जा रही, क्योंकि चिराग पासवान को bjp ज्यादा तवज्जो देगी और चिराग पासवान की बातें बहुत हद तक bjp मानेगी, ये तय दिखाई पड़ रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसलिए इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि पशुपतिनाथ पारस अब धीरे-धीरे अलग-थलग होते दिखाई पड़ रहे हैं। उन्होंने अपना रोना जरूर रोया है नीतीश कुमार के सामने, पर नीतीश कुमार ने यह भी कहा, मैं आपको बता दूं, मैं नाम नहीं ले सकता कि उनके पास कौन बैठे थे।
हम्म। जी।
नीतीश कुमार ने कहा कि देखिए ए, कैसे पशुपतिनाथ पारस को हाजीपुर से हटाया जा सकता है, ये ये मैं जानता हूं, ये तो गलत है, वहां का सांसद वो है और रामविलास पासवान जी के वो भाई भी हैं, तो उनको कैसे हटाया जा सकता है, वहां के सिटिंग एमपीज हैं।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन सवाल यह है कि बस ये कहने भर की बात है, जब स्टैंड लेने की बात होगी तो स्टैंड एक सीमा से ज्यादा नीतीश कुमार नहीं लेंगे, यह भी तय है।
हम्म। जी। हम्म।
इसलिए आप ये तय मानिए कि चिराग का सिक्का चलेगा, चिराग का सिक्का चलने जा रहा है, चिराग सफल होने जा रहे हैं, बात चिराग की ही चलेगी और एलजेपी पर लगभग पूरा आधिपत्य चिराग जमाने की हैसियत में आ चुके हैं। और ये ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि पिछले दो साल से चिराग ने गली मोहल्ले, शहर, चौक चौराहा, हर जगह सभाएं की।
जी। जी।
चिराग को ये लग चुका था, जब पांच एमपीज उनके साथ से निकल गए थे तो चिराग को ये बात समझ में आ चुकी थी कि अब उनके हाथ में कुछ बचा नहीं है।
हम्म।
अगर वो bihar में दौरा नहीं करेंगे, अपना संगठन खड़ा नहीं करेंगे, लोगों से मिलेंगे नहीं और अपनी पार्टी को मजबूत नहीं करेंगे, संगठन को मजबूत नहीं करेंगे, तो उनकी राजनीतिक हैसियत कुछ रह नहीं जाएगी, क्योंकि उनकी पार्टी को उनके चाचा ने एक तरीके से कब्जा कर लिया।
जी। बिल्कुल।
उनके साथी जिन पे उनको बहुत भरोसा था वो सूरज भान सिंह थे। सूरज भान सिंह कैसे उनका साथ छोड़ सकते थे? चिराग पासवान ने ऐसा कभी सोचा नहीं था।
जी।
लेकिन ये सब कुछ हुआ और चिराग पासवान को तब एक ही विकल्प नजर आया कि अब मेरे साथ कोई नहीं, क्योंकि 2020 में वो अलग थलग पड़ चुके थे। उसके बाद उनकी पार्टी तोड़ दी गई थी, उनकी पार्टी टूटने के बाद पशुपतिनाथ पारस को मंत्री बना दिया गया था। चिराग का इकलौता एमएलए वो भी jdu में शामिल हो चुके थे। तो चिराग को लगा कि अब जनता ही जनार्दन है, जनता के ही दरबार में जाना चाहिए।
जी।
चिराग जनता के दरबार में गए, उन्होंने अपनी पार्टी को बिल्ड करना शुरू किया, अपने संगठन को खड़ा करना शुरू किया, अपनी जो अपना जो विजन है उसको लोगों को बताना शुरू किया और साथ ही साथ जिस तरीके से वो नीतीश कुमार के खिलाफ साथ ही साथ सड़कों पर यूथ के बीच में, गली मोहल्ले में, शहरों में, सड़कों पर संघर्ष करते आए, आज उसका परिणाम है कि bjp भी इस बात को एक्नॉलेज कर रही है कि असली बारिश एलजेपी के, के चिराग पासवान ही है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मैं कह रहा हूं आपसे कि प्राथमिकता के आधार पर भी आप देखेंगे तो तीसरे नंबर की पार्टी चिराग पासवान है और चिराग पासवान को वो महत्ता मिलने जा रही।
बिल्कुल, तो पंकज जी ने बताया कि कैसे चिराग पासवान ने पूरी अथॉरिटी एस्टेब्लिश की, कैसे उनके उनकी पार्टी टूटती है, उनके पांच एमपी चले जाते हैं चाचा के साथ, फिर वो जनता के बीच निकलते हैं, शक्ति अर्जित करते हैं, लोगों का विश्वास अर्जित करते हैं। और सवाल ये है कि पूरी पार्टी पर एक तरीके से नेतृत्व उन्होंने पा लिया है और bjp भी इस बात को मानती है कि असली एलजेपी या असली ताकत जो है वो चिराग पासवान के हाथों में ही है। इसीलिए
दरअसल वो वो छह परसेंट वोट, वो छह परसेंट वोट जो हमेशा से पासवान जी का माना जाता था, दिवंगत नेता रामविलास पासवान, वो छह परसेंट वोट से ज्यादा वोट अब चिराग पासवान अपने साथ लिए घूम रहे हैं, इसलिए उनका वो महत्व है।
जी जी। हम्म। बिल्कुल।
इस बात को आप समझिए।
बिल्कुल।
और इसीलिए चाचा भतीजे की लड़ाई में भतीजा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि कम से कम उस छह परसेंट वोटों को साधने में भतीजा ज्यादा सफल नजर आता है, इसलिए bjp चिराग की महत्ता को समझ रही है।
हम्म। जी बिल्कुल। जी
इस बात को समझना जरूरी होगा।
बिल्कुल।
इसलिए bjp कह रही है कि हाजीपुर भी छोड़ना पड़ेगा, इसलिए bjp कह रही है कि आप या तो विलय करिए या हमारे साथ विलय करिए, आपको एक रास्ता अख्तियार करिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आप, आपके साथ हम ये नहीं करने जा रहे हैं कि आपके जो सिटिंग एमपी हैं हम, हम सबको टिकट दे दें और हम चिराग को नाराज कर दें, ये bjp अफोर्ड नहीं कर सकती।
बिल्कुल।
इसलिए अभी तलखी दिखेगी, बहुत सारी बातें दिखेगी, थोड़ा bjp भी चिराग को टोन डाउन करने की कोशिश करेगी, क्योंकि चिराग भी <coughs> एनडीए में बने रहने का महत्व जानते हैं।
जी जी।
वो ये बात समझ रहे हैं कि मलाई एनडीए में ही मिलना है, केंद्र में मंत्री पद एनडीए के साथ रह करके ही उनको मिल सकता है।
हम्म। जी।
इसलिए इस बात को bjp भी बुनाएगी। थोड़ा पिछले चुनाव की तुलना में इस चुल, इस चुनाव में उनको थोड़ा कम पे लाएगी, ये कोशिश bjp कर रही है।
जी।
लेकिन चाचा भतीजे की जब भी तुलना होगी तो bjp भतीजे को तवज्जो क्यों देगी, यह बहुत साफ है।
हम्म।
और मैंने आपको इसीलिए बताया कि जो पशुपतिनाथ पारस पहले से इस बात को कह रहे थे कि नीतीश कुमार एनडीए में आ रहे हैं, फरवरी बीत जाने दीजिए, नीतीश कुमार वाकई एनडीए में आ गए।
जी।
वो कह रहे थे नीतीश कुमार एनडीए में आ गए, लेकिन पशुपतिनाथ पारस को लग रहा था कि नीतीश कुमार के एनडीए में आने के बाद उनकी हैसियत एनडीए में बदल जाएगी, वो ताकतवर हो जाएंगे क्योंकि उनके साथ नीतीश कुमार खड़े होंगे। पर सवाल ये उठता है कि नीतीश कुमार किस हद तक खड़े होंगे, किस हद तक उनके लिए जाएंगे।
बिल्कुल, वो आपने साफ तौर पर बताया दिया कि पहले वो अपने हित सुरक्षित करेंगे कि उनकी 16 सीटें किस तरीके से कंफर्म हो जाएं, वो ज़्यादा ज़रूरी, ना कि किसको कितना मिलेगा, चाचा को कितना मिलेगा, भतीजे को कितना मिलेगा या और अन्य जो घटक दल हैं उनको कितना मिलेगा। तो कुल मिलाकर bjp ने आखिरी दांव चल दिया है इस चाचा भतीजे के झगड़े में। अब देखने वाला होगा कि चाचा पारसनाथ पार, पशुपतिनाथ पारस का क्या होता है और चिराग पासवान क्या अंतिम फैसला लेते हैं और गठबंधन किस ओर बढ़ता है। हमारी लगातार नज़र इस पूरी घटना पर, bihar की राजनीति पर बनी हुई है। ऐसे ही हम सारी जानकारी आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए TV9 Bihar Jharkhand. शुक्रिया।